नमस्कार दोस्तों, आज <clears throat> बहुत इंतजार था एनसीबी की जो चार्जशीट दाखिल की गई है उस पर कोर्ट में सुनवाई होनी थी। सुबह से ही इंतजार था कि आज क्या होने वाला है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एनसीबी के तरफ से जो भी कार्रवाई थी वो की गई काफी तैयारियों के साथ, और उसके बाद काफी इंतजार के बाद कोर्ट ने अब अगले डेट पे सुनवाई को टाल दिया है, यानी कि आज कुछ नहीं हुआ। अब जो अगली तारीख अभी पता नहीं चल पाया कि अगली तारीख कौन सा है, जैसे ही पता चलेगा मैं आपको अपडेट करूंगा। लेकिन अब जो इस मामले में जो भी सुनवाई होनी है वो अगली तारीख पे होगा। यह एक ऐसी विडंबना है जिसके बारे में हम लगातार इंतजार करते हैं कि आज कुछ हो सकता है, आज कोई अच्छी खबर आएगी, परंतु इंतजार इंतजार ही रह जाता है। और ये इंतजार आज से ही नहीं है, पिछले दो सालों से है। पिछले डेट पे ये दिया गया था कि 12 तारीख को अब इस मामले की सुनवाई होगी, क्योंकि जो आरोपी थे उन्होंने एक पिटीशन दाखिल किया था, तो जिसके कारण से ये चीजें रोक दी गई थी। अब आज भी सुनवाई नहीं हुई और आज जो खबर आई उसके मुताबिक अब ये चीजें अगली डेट पे चली गई है। तो ये लगातार इंतजार की जो घड़ियां हैं, जो हमारी इंतजार है वो बढ़ता जाता है। लेकिन मैं इतना जानता हूं, इंतजार कितना भी हो, जो गुनाहगार हैं उनको तो सजा मिलेगा, और हम जितने भी sushant के फैंस हैं वो मायूस नहीं होते हैं। हम अपनी लड़ाई लगातार लड़ते रहते हैं और हम लड़ते रहेंगे। जैसे ही मेरे पास अगली सूचना आती है कि कोर्ट ने अगला डेट कौन सा दिया है, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मैं तुरंत दे दूंगा। और इतना ही कहूंगा कि ये उम्मीद है, ये विश्वास है कि सत्य की जीत होगी। और ये जो एनसीबी का जो मामला है रिया के ऊपर ड्रग से संबंधित, ये समझिए कि अंतिम चरण में है। अब इस मामले में कार्रवाई तुरंत हो जाएगी, तो ज़्यादा हमें इंतजार नहीं करना है और इस मामले में सफलता जरूर मिलेगी। बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।